नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका इंडियन डिश बाय देव में। आज हम बनाएँगे मटर पुलाव। मटर पुलाव बनाना बहुत ही सिंपल है और बहुत ही झटपट बनकर तैयार हो जाता है। मटर पुलाव बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है एक गिलास बासमती राइस। इसी गिलास से हम पानी का भी इस्तेमाल करेंगे। आप किसी भी बर्तन से चावल लें या फिर कप से या फिर प्याली से, उसी से पानी का नाप भी रखें। एक कप मटर, घी हम अपनी आवश्यकता के अनुसार लेंगे। एक इंच अदरक के टुकड़े को घिस लिया है। बारीक कटी हुई हरी मिर्च, दस बारह काजू, दो तेज़पत्ता, दालचीनी का टुकड़ा, पाँच सात लौंग, काली मिर्च दस बारह, एक बड़ी इलायची। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम चावल को धो लेंगे। सबसे पहले हमें एक भगोना या फिर कोई भी प्याली बड़ी ले लेनी है जो आपको पसंद हो, उसमें चावल को डालें और चावल को अच्छी तरह से दो से तीन बार धो लें। चावल को हल्के हाथों से इस तरह मसल मसल के धो लें। बहुत ज़्यादा प्रेशर देकर ना धोएँ, इससे चावल के टुकड़े हो सकते हैं। हमने चावल को तीन बार अच्छी तरह से धो लिया है। अब हम गैस की तरफ़ चलते हैं। एक चम्मच घी। घी की जगह आप तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आधे चम्मच जीरा, तेज पत्ता, दालचीनी का टुकड़ा, काली मिर्च, लौंग, बड़ी इलायची को हम तोड़कर डालेंगे, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। बारीक कटी हुई हरी मिर्च, घिसी हुई अदरक। अब हमें मसाले को धीमी गैस पर एक से डेढ़ मिनट के लिए भून लेना है। हमने मसाले को एक से डेढ़ मिनट तक भून लिया है। मसाले से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब हम इसमें काजू डाल देंगे। काजू के साथ में हम मटर भी डाल देंगे। मटर और काजू को एक साथ डेढ़ से दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे। गैस को हमें मीडियम रखना है। हमने मटर को दो मिनट तक फ्राई कर लिया है। आप देख सकते हैं मटर के कलर भी चेंज हो चुका है हल्का सा। अब इसमें धुले हुए चावल डाल देंगे। चावल को भी हम फुल गैस पर एक मिनट तक भून लेंगे। इससे हमारे पुलाव का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा और पुलाव में एक बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी और पुलाव एकदम खिले खिले बनेंगे क्योंकि हम चावल को हल्का सा फ्राई कर लेंगे।
हमने चावल को एक मिनट तक फुल गैस पर फ्राई कर लिया है। अब हमें इसमें पानी डाल देना है। चावल को इससे ज़्यादा फ्राई नहीं करना। हमने जिस गिलास से एक गिलास चावल लिया था, उसी गिलास से हम डेढ़ गिलास पानी डालेंगे। चावल को अच्छी तरह से पानी के साथ में मिक्स कर लेना है। वैसे तो हम एक गिलास चावल में सवा गिलास पानी का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हमने मटर और जो भी बाकी लिए सब्जी, उसके लिए हम एक चौथाई कप पानी और ले रहे हैं। नींबू का रस, नमक स्वाद अनुसार, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर। चावल को एक बार पानी के साथ अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। अब हमें कुकर को ढक्कन को बंद करके एक सीटी आने तक पका लेना है। कुकर की सीटी लगाते वक्त गैस को हमें फुल कर देना है। एक सीटी आ गई है, अब हम गैस को बंद कर देंगे और प्रेशर कुकर की सीटी निकलने के इंतज़ार करेंगे। हमारे प्रेशर कुकर की सीटी निकल चुकी है। अब हम कुकर के ढक्कन को खोल कर देख लेते हैं हमारे पुलाव कैसे बनी है। आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया पुलाव बनकर तैयार है। पुलाव से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब हम इसमें बारीक कटी हरा धनिया डाल देंगे और पुलाव को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पुलाव को एक बार अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं हमारे पुलाव बहुत ही खिले खिले बने हैं, ये बिल्कुल ही नहीं चिपक रहे हैं। अब हम इसे ठंडा होने पर सर्व कर लेंगे। तैयार है हमारा पुलाव। आप भी इस तरह से झटपट पुलाव बनाकर तैयार कर सकते हैं। आप इस पुलाव को लंच, ब्रेकफास्ट या फिर डिनर में भी सर्व कर सकते हैं। तो आप भी इस तरह से पुलाव बनाइए और इन्जॉय कीजिए। और अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। पास में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, इससे हमारे वीडियो के सारे नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगी।